तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर यहाँ पे आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप लोग किस तरह से Real Cricket 24 गेम के अंदर छक्का कैसे मारोगे, six kaise मारोगे, वो भी हर बॉल पर, सब कुछ आप सभी को इस वीडियो के अंदर यहाँ पे बताने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों Real Cricket 24 गेम के अंदर एक ऐसी सेटिंग है जिसे अगर आप ऑन नहीं करोगे ना तो आप चाहे जितना भी गेम खेल लो, चाहे जितना भी प्ले कर लो गेम को, आप कभी भी Real Cricket 24 गेम के अंदर six नहीं मार पाओगे जब तक आप उस सेटिंग को ऑन नहीं करते। तो दोस्तों ऐसी कौन सी सेटिंग है, क्या ऑन रखना है, सब कुछ आप सभी को इस वीडियो के अंदर यहाँ पे बताने वाला हूँ। बट दोस्तों उससे पहले यहाँ पर आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारी यह वीडियो आप सभी को पसंद आती है तो बस यहाँ पर एक छोटा सा काम कर लेना कि इस वीडियो के पे एक लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन दिखेगा उसको भी दबा करके ऑल के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियो की जो अपडेट है वह लगातार मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप सभी को बताते हैं कैसे आप लोग अपने Real Cricket 24 गेम के अंदर हर बॉल पर six मार सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग इस वीडियो के अंदर देख पा रहे हो कि हर बॉल पर six पे six यानी छक्के पे छक्के पड़ रहे हैं। तो दोस्तों आप भी इस तरह से अपने Real Cricket 24 गेम के अंदर हर बॉल पर six मारना चाहते हो ना, तो इस वीडियो को पूरा बिना स्किप किए जरूर देखना, तभी आपको पूरा सब कुछ समझ में आ जाएगा और आप लोग Real Cricket 24 गेम के अंदर हर बॉल पर six मार पाओगे। तो देखो दोस्तों सबसे पहली ट्रिक क्या है Real Cricket 24 गेम के अंदर six मारने की, वो ये है कि अगर आपके सामने कोई फास्ट बॉलर बॉलिंग कर रहा है ना, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात क्या है, जब भी यहाँ पर आपके सामने फास्ट बॉलर बॉलिंग कर रहा है और आप बैटिंग कर रहे हैं तो वहाँ पे उस बॉलर का जो है वो कंधा आपको देखना है। तो कंधा आपको कैसे देखना है, जैसे वो वार्म अप करता है यानी कि रनअप लेता है फास्ट बॉलर, तो वहाँ पर आपको ध्यान देना है। एंड जैसे ही वो बॉल को रिलीज जाता है करने को, तभी आपको वहाँ पर अपना जो शॉट है दोस्तों वो वहाँ पे रिलीज़ करना है, आपको भी अपना शॉट खेल देना है, क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों आगे मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा कि आप लोग किस तरह से स्पिनर की बॉल पर six मारोगे, लेकिन हम यहाँ पर सबसे पहले आपको चलो बताते हैं कि आपको फास्ट बॉलर को कैसे six मारना है। हालांकि मैंने आपको यह बता दिया कि आप लोगों को शॉट कब खेलना है, लेकिन अब यहाँ पर मैं आप सभी को बताता हूँ कि आप लोगों को वो सेटिंग कहाँ पर ऑन करनी है, कैसे ऑन करनी है, जिसके बाद ही आपका जो six है वो लगेगा। क्योंकि अगर आप उस पर क्लिक नहीं करते, उस ऑप्शन पर क्लिक नहीं करते, उस सेटिंग को ऑन नहीं करते, तो आपका कभी भी six नहीं लगेगा, आप चाहे जितना भी मैच प्ले कर लो। तो चलो मैं आप सभी को बताता हूं कि कौन से ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो देखो दोस्तों Real Cricket 24 गेम के अंदर हर बॉल पर six मारने के लिए यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा आपको क्या ख्याल रखना है, शॉट खेलने से पहले आपको यहाँ पर एक ऑप्शन है जिस पर आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पर ऊपर की साइड में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे।
जिस पर आपको किस पर क्लिक करना है मैं आपको बताता हूँ। अगर आप उस पर क्लिक नहीं करोगे तो आप कभी भी सिक्स नहीं मार पाओगे। वो ऑप्शन ये है, ऊपर की साइड में आप देखो ध्यान से, आपको वहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे आप देखोगे तो पुश, स्ट्रोक एंड लॉफ्ट का ऑप्शन यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। तो आपको शॉट खेलने से पहले यहाँ पर पुश पर भी नहीं क्लिक करना है एंड यहाँ पर स्ट्रोक पर भी क्लिक नहीं करना है, बल्कि दोस्तों शॉट खेलने से पहले आपको यहाँ पे लॉफ्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा, यानी कि उस पर आपको ज़रूर से ज़रूर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको यह देखना है कि इस बॉलर की जो गेंद है वो कहाँ पे टप्पा खा रही है, कहाँ पे गिर रही है। उस कंडीशन को देखते हुए आपको यह देखना है कि आपका जो प्लेयर है वो किस तरफ यहाँ पे शॉट मार सकता है, यानी कि ऑन साइड में मार सकता है, ऑफ साइड में मार सकता है। आपका जो प्लेयर है वो किस साइड में मार सकता है वो आपको यहाँ पर अभी डिसाइड तुरंत से तुरंत करना पड़ेगा इस कंडीशन में। तो अब यहाँ पर ये डिसाइड करने के लिए आपको क्या करना है कि आपको लेफ्ट साइड की तरफ यहाँ पर एक गोला सा बटन आपको देखने को मिल रहा होगा। तो आपको करना क्या है, इस गेंद को आपको किस तरफ सिक्स मारना है और किस तरफ ये गेंद सिक्स जा सकता है, ये डिसाइड करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, इस गोले वाली बटन को उस तरफ घुमा देना है, आपको इस तरफ मूव कर देना। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो मेरे कंडीशन में यहाँ पर इस गेंद को मैं इस तरफ अच्छे से सिक्स मार सकता हूँ, तो यहाँ पे मैंने इस तरफ घुमाया हुआ है। तो आपको भी अपने कंडीशन के हिसाब से जिस तरफ आपका जो प्लेयर है वो सिक्स मार सकता है, अच्छे से गेंद को देखते हुए आपको इसे डिसाइड करना पड़ेगा। तो मेरे कंडीशन में इस तरफ जो सिक्स है वो मार सकता है मेरा ये प्लेयर, तो मैंने इसे इस तरफ घुमाया हुआ है। एंड उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर Real Cricket 24 ने अपने प्लेयर का बल्ला चलाने के लिए यहाँ पर आपको तीन बटन दिया हुआ है, back foot, advance and front foot. लेकिन वहीं अगर आप लीव वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो आपका जो बैट्समैन है वो गेंद को छोड़ देता है। लेकिन आपको यहाँ पर अपनी कंडीशन को देखते हुए कौन सी बटन से यहाँ पर आप सिक्स मार सकते हो यह डिसाइड आपको करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर अपनी कंडीशन को पूरा देखते हुए यहाँ पर बैक फुट वाले बटन से मैं यहाँ पर छक्का मारने की कोशिश करता हूँ। लेकिन दोस्तों शॉट खेलने से पहले आपको यहाँ पर यह जरूर ध्यान देना है कि जैसे ही बॉलर रनअप लेता है उसको आपको अच्छे से देखना है और जैसे ही वो बॉल को रिलीज करता है तभी के तभी आपको तुरंत शॉट अपना खेल देना है। वैसे अगर आप नहीं करोगे तो आपका परफेक्ट शॉट नहीं लग पाएगा। एंड जैसे मैं बता रहा हूँ गेंद को जैसे वो रिलीज करता है तभी आपको तुरंत इसे शॉट खेल देना है, तभी आपका परफेक्ट शॉट लगेगा और आप सिक्स मार पाओगे। और अगर दोस्तों हम यहाँ पर स्पिनर की बॉल पर सिक्स मारने की बात करें, छक्का मारने की बात करें, तो यहाँ पर भी स्पिनर की बॉल पर भी सिक्स मारने का बिल्कुल सेम प्रोसेस है, लेकिन दोस्तों स्पिनर की बॉल पर सिक्स मारने के लिए आपको यहाँ पर एक चीज़ का ज़रूर से ज़रूर ख्याल रखना होता है कि जैसे ही वो स्पिनर अपनी बॉल को रिलीज़ करता है और जैसे गेंद आधी पिच पर पहुँचती, यानी जैसे ही गेंद आधी पिच पर पहुँचती है तब आपको वहाँ पर अपना जो शॉट है वो यहाँ पे खेलना पड़ता है, तब जाकर आप वहाँ पर भी सिक्स मार सकते हो स्पिनर की बॉल पर भी।
है।
तो उम्मीद करते हैं आप लोग अब Real Cricket 24 में हर बॉल पर सिक्स मार पाओगे। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन दिएगा उसको भी दबा करके ऑल ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियो की जो अपडेट है वो लगातार मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर से किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।